एक ml कितना होता है? एक Litre कितना होता है? एक Barrel में कितने Litre होते हैं? एक Gallon में कितने Litre होते हैं? और एक क्यूसेक पानी का मतलब क्या होता है? नमस्कार दोस्तों, welcome to my channel. दोस्तों, आप सभी तरल पदार्थों जैसे दूध, पानी, डीजल, पेट्रोल और लिक्विड फॉर्म में आने वाली दवाइयों को मापने की यूनिट Litre और मिलीलीटर को जानते होंगे। वहीं आपने पानी या तेल के लिए Gallon, कच्चे तेल यानी crude oil को मापने की यूनिट, Barrel और नदियों पर बने बांधों द्वारा भारी मात्रा में छोड़े जाने वाली पानी के लिए क्यूसेक यूनिट को जरूर सुना होगा। लेकिन क्या आप जानते हैं कि एक ml कितना होता है, एक Litre में कितने ml होते हैं, या फिर एक Litre कितना होता है, एक Gallon में कितने Litre होते हैं, एक Barrel में कितने Litre होते हैं और एक क्यूसेक पानी का मतलब क्या होता है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लिक्विड मेज़र करने वाली इन्हीं कुछ प्रमुख यूनिट को डिस्कस करेंगे। इनके बारे में आपको निश्चित रूप से पता होना चाहिए। सब कुछ अच्छे से समझ आए इसलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे Litre और मिलीलीटर को। तो दोस्तों, आपको बता दें कि Litre को शॉर्ट फॉर्म में एल टी आर से डिनोट किया जाता है और मिलीलीटर को शॉर्ट फॉर्म में ml से डिनोट करते हैं। अब हम जानते हैं कि एक Litre आखिर कितना होता है। तो दोस्तों, आपको बता दें कि एक Litre होता है एक हज़ार ml के बराबर, यानी कि हम कह सकते हैं कि एक Litre में एक हज़ार ml होते हैं। अगर आपसे कहा जाए कि आधा Litre में कितने ml होते हैं, तो आधा Litre में हो जाएगा एक हज़ार के आधे, यानी कि पाँच सौ ml। तो आधा Litre में हो जाएंगे पाँच सौ ml। अगर आपसे पूछा जाए कि डेढ़ Litre में कितने ml होंगे, तो डेढ़ Litre में हो जाएंगे एक हज़ार पाँच सौ ml। दोस्तों, अगर आपसे पूछा जाए कि एक ml यानी कि एक मिलीलीटर कितना होता है, तो हम आपको बता दें कि एक ml होता है एक Litre का एक हज़ारवां भाग या फिर एक Litre का एक हज़ारवां हिस्सा। इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि अगर हम वन अपान वन थाउजेंड यानी कि एक Litre को एक हज़ार हिस्सों में बांटें और उसका एक हिस्सा निकाल लें, वो होता है एक ml या फिर एक मिलीलीटर। अगर हम किसी तरल पदार्थ को मिलीलीटर यानी कि ml में मापते हैं तो हम इसे पाँच ml, दस ml, पच्चीस ml, पचास ml या सौ ml, दो सौ ml इस तरह से माप सकते हैं। और जब ये पाँच सौ ml हो जाता है तो ये हो जाता है आधा Litre, और वहीं जब एक हज़ार ml हो जाता है तो ये हो जाता है एक Litre. दोस्तों, आपने तेल या पानी की माप के लिए Gallon यूनिट को सुना होगा। तो हम आपको बता दें कि Gallon दो तरह के होते हैं, एक होता है यूएस Gallon और एक होता है Gallon इंपीरियल। इनमें थोड़ा-थोड़ा सा डिफरेंस होता है। अब हम आपको बता दें कि एक यूएस Gallon बराबर होता है तीन दशमलव सात आठ पाँच चार एक Litre. वहीं एक Gallon इंपीरियल बराबर होता है चार दशमलव पाँच चार छः Litre. दोस्तों, इंटरनेशनल मार्केट में कच्चे तेल की कीमतों को प्रति Barrel के हिसाब से डिसाइड किया जाता है। कच्चे तेल की कीमतों में अक्सर उतार चढ़ाव होता रहता है। दोस्तों, आपके माइंड में ये क्वेश्चन ज़रूर आया होगा कि आखिर एक Barrel कितना होता है या फिर एक Barrel में कितने Litre होते हैं। तो दोस्तों, हम आपको बता दें कि एक Barrel बराबर होता है एक सौ अट्ठावन दशमलव नौ आठ सात Litre, यानी कि हम कह सकते हैं कि लगभग एक सौ उनसठ Litre, यानी कि एक Barrel बराबर एक सौ उनसठ Litre का होता है। दोस्तों, आप क्यूब यानी घन आकृति से ज़रूर परिचित होंगे। क्यूब का मतलब होता है एक ऐसी त्रियामी आकृति यानी थ्री डायमेंशनल फिगर जिसकी लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई सब कुछ एक समान होती है। अब अगर आपसे पूछा जाए कि एक क्यूबिक मीटर में कितने Litre होंगे, तो हम आपको बता दें कि एक क्यूबिक मीटर बराबर होता है एक हज़ार Litre, यानी कि एक क्यूबिक मीटर में एक हज़ार Litre होंगे। अब हम डिस्कस करेंगे पानी की क्यूसेक यूनिट को। आखिर ये क्यूसेक क्या होता है? आपने अक्सर बरसात के दिनों में देखा होगा कि नदियों पर बने डैम में पानी बहुत ज़्यादा हो जाता है, तो उसको वहाँ से रिलीज़ किया जाता है, यानी कि पानी को वहाँ से छोड़ा जाता है। और आपने न्यूज़ में पढ़ा होगा या फिर सुना होगा कि किसी डैम से इतने हज़ार क्यूसेक पानी छोड़ा गया। तो अब हम समझ लें कि आखिर ये क्यूसेक क्या होता है। दोस्तों, क्यूसेक ये दो शब्दों से मिलकर बना होता है, जिसमें सी यू का मतलब होता है क्यूबिक और एस ई सी का मतलब होता है सेकेंड, यानी कि सी यू की फुल फॉर्म है क्यूबिक और एस ई सी की फुल फॉर्म है सेकेंड। तो ये एक शब्द हो जाता है क्यूसेक और इसका मतलब होता है क्यूबिक पर सेकेंड। दोस्तों, हम आपको बता दें कि क्यूसेक पानी के माप की नहीं बल्कि पानी के बहाव की एक इकाई है, लेकिन फिर भी यदि इसे Litre के आधार पर समझना या फिर मापना हो तो एक क्यूसेक बराबर होता है अट्ठाईस दशमलव तीन एक छः Litre प्रति सेकंड के लगभग। इस तरह से ये पानी का एक क्यूबिक फुट बन जाता है, जो कि लगभग होता है अट्ठाईस दशमलव तीन एक छः Litre के बराबर। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thanks for joining us.